साथियों, हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और न्यू अपडेट, एक और न्यू जानकारी बताने के लिए आपके साथ जुड़ चुका हूं। साथियों, बिहार में और स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक बार पुनः संविदा पर कार्य करने वाली सभी कर्मियों की समय बढ़ गया है, यानी कि जितने भी संविदा के अवधि थी उस संविदा अवधि को एक बार पुनः बढ़ा दिया गया। लेकिन आखिरी इतने ही दिन क्यों? लेकिन यहाँ पर जो मैं ये पॉइंट लिखा हूँ, आखिरी इतने ही दिन क्यों, चूँकि संविदा की जो अवधि बढ़ाए जाते हैं वो कुछ कुछ दिनों के लिए ही बढ़ाए जाते हैं। ऐसे में क्या होता है कि कार्य करने में मन भी नहीं लगते रहता है, क्योंकि अगर एक और फिक्स टाइम कर दिए जाते हैं कि इतने दिनों के लिए, तो एक लगते रहता है कि नहीं चलो मेरी नौकरी जो है संविदा पर ही है, बट कुछ समय के लिए यहाँ पर बना हुआ है। लेकिन यहाँ पर कुछ कुछ दिनों के लिए बढ़ाए जाते हैं, आखिर ये क्या मामला है। साथ ही दोस्तों, अगर इस तरह से बात करेंगे तो एएनएम की तरह लैब टेक्नीशियन का भी हो सकता है ये सारी समस्याएं जिस तरह से एएनएम की हुआ है। डिटेल्स जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक आप लोग बने रहिएगा। साथियों, आपको मैं जानकारी दे दूं, अगर आप लोग आज का पेपर देखते हैं तो आपको ये जानकारी देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप लोग को ये जानकारी देखने को मिलेंगे, लैब टेक्नीशियन की तीन महीनों की अवधि विस्तार दिया गया, यानी कि अवधि के सिर्फ तीन महीनों के लिए, यानी कि कहने का मतलब है कि तीन महीने के बाद हम आपको हटा भी सकते हैं। यहाँ पर देखिए पूरी क्लियर जानकारी आपको और भी क्लियर यहाँ पर मिलेंगे। स्वास्थ्य विभाग ने कोविड के दौरान कोरोना जांच के लिए बने आरटीपीसीआर लैब में बहाल तकनीशियन को तीन महीने की अवधि विस्तार कर दिया। यानी देखिए जो कोरोना के टाइम में ये लोग बहाल हुए थे लैब टेक्नीशियन, उनको सिर्फ तीन महीने के लिए फिर से एक बार विस्तार किया गया है। इस, इस संबंध, इस संबंध में आदेश जारी कर दिया गया है। कोरोना वायरस की रोकथाम एवं नियंत्रण के लिए प्रत्येक जिले तथा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में लैब टेक्नीशियन की सेवा ली गई थी। समय समय पर इनकी सेवा अवधि विस्तार की जा रही थी। इनका कार्यकाल 30 जून को समाप्त हो गया, जिसे देखते हुए विभाग ने एक बार फिर इन्हें 30 सितंबर तक अवधि विस्तार कर दिया। यानी देखिए कोविड के टाइम में जितने भी आरटीपीसीआर सेंटर पर लैब टेक्नीशियन के यहाँ पर बहाली किया गया था, तो इनकी सेवा अवधि जो है 30 जून को ही समाप्त हो गया। लेकिन इसे एक बार पुनः यहाँ पर ज़रूरत को देखते हुए 30 सितंबर तक यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। तो बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर आप लोग को देखने वाली बात होगा कि एएनएम की जब मैं बात करता हूँ तो एएनएम का भी नियुक्ति हुआ था कोविड के टाइम में, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे एएनएम को यहाँ पर हटा दिया गया है जरूरत पूर्ण, पूरा होने के बाद। अब आखिर एएनएम एक साथ बहाली हुए थे तो इनको हटा दिया गया, लेकिन लैब टेक्नीशियन की बात करें तो लैब टेक्नीशियन अभी भी इन लोगों को यहाँ पर फिर एक बार तीन महीने के लिए बढ़ा दिए गए। तो आखिर कभी ऐसा भी हो सकता है कि लैब टेक्नीशियन को भी एएनएम की तरह हटाया जा सकता है, क्योंकि ऐसे दो महीना, तीन महीना, चार महीना करके बढ़ाए जाएंगे तो इस पर यहाँ पर विश्वास जताना थोड़ा सा ये अलग पॉइंट होंगे। तो अब ये देखने वाली बात होगा कि क्या सरकार तीस सितंबर के बाद, तीस सितंबर के बाद क्या एक बार पुनः यहाँ पर लैब टेक्नीशियन को भी बढ़ाते हैं आगे की तरफ, या फिर इन लोगों को भी यहाँ पर एएनएम की तरह हटा दिए जाते हैं। अब बाकी जो भी कुछ जानकारी आएंगे वो तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ही बताऊंगा। साथ ही दोस्तों आपको लैब टेक्नीशियन से संबंधित या फिर बिहार स्वास्थ्य विभाग से संबंधित कोई भी नई अपडेट, कोई भी नई जानकारी आती है तो सबसे पहले जानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और सपोर्ट कर दीजिएगा। चलिए आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you.